Let's do question number 16th of exercise 4C, that is quadratic equation. Question number 16th is find the roots of the following equations if they exist by applying the quadratic formula. Formula apply करके हमें ये दोनों रूट्स निकालने। तो हमारी सिक्सटीन्थ क्वेश्चन है x square plus x plus two equals to zero. तो चलिए सॉल्व करते हैं सिक्सटीन्थ क्वेश्चन। सिक्सटीन्थ क्वेश्चन लिख लेते हैं x square plus x plus two equals to zero. तो हमारे को ए और बी और सी निकालने पड़ेंगे। एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट है वन, एक्स का कॉफिशिएंट भी वन है और सी है हमारा constant value that is two. तो हमें इसके लिए डी निकालना पड़ेगा, डिस्क्रिमिनेंट, वो उसका फॉर्मूला होता था b square minus four a c. तो बी क्या हुआ हमारा वन का स्क्वायर माइनस फोर इंटू ए क्या हुआ वन और सी भी कितना हुआ टू। तो ये कितना आया वन माइनस फोर टू ज़ा एट, that means minus seven. ये देखिए ये वैल्यू कितनी आई है माइनस सेवन, जीरो से कम है। तो हम क्या कहेंगे, अगर d zero से कम है then roots जो हैं उसके एग्जिस्ट ही नहीं करेंगे, roots do not exist, exist ही नहीं करेंगे। Answer. Let's do question number seventeen. Question number seventeen है हमारा two x square plus a x minus a square equals to zero. चलिए करते हैं। हमारा सेवनटीन्थ क्वेश्चन है हमारा two x square plus a x minus a square equals to zero. अब हमें ए बी सी निकालना होता है, तो उस ए बी सी जो हमारा फॉर्मूले का आया उसको आप इससे कंफ्यूज मत होइएगा। तो मैं इसलिए कैपिटल ए ले रही हूँ उसकी जगह कैपिटल ए, जिससे कि आप उसमें कंफ्यूज ना हो, इसकी इक्वेशंस की वैल्यूज में कंफ्यूज ना हो। तो ए क्या होता है हमारा एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट, बी क्या होता है हमारा एक्स के साथ का कॉफिशिएंट, और सी क्या होता है minus a square, constant value, right. तो मैंने यहाँ पे ये value small a b c की जगह कैपिटल ए बी सी लिख दिए हैं। आप क्लास में वही करके आइएगा स्मॉल ए बी सी, मैंने आपके कंफ्यूजन को हटाने के लिए किया है ये। तो डी क्या आया, डी का फॉर्मूला होता था हमारा b square minus four a c. तो बी क्या है हमारा ए का होल स्क्वायर, फोर ए है हमारा टू और सी है हमारा माइनस का ए स्क्वायर, राइट। तो ये कितना आ गया ए स्क्वायर माइनस अब ये देखिए माइनस माइनस प्लस, तो प्लस फोर टू ज़ा एट ए स्क्वायर, तो ये कितना आ गया नाइन ए स्क्वायर आ गया, राइट। अब हमें अल्फा बीटा निकालनी है। अल्फा का फॉर्मूला होता था minus b plus root d upon two a. यहाँ पे कैपिटल बी लिख लीजिए और यहाँ पे कैपिटल ए, तो ये बी कितना है हमारा ए है plus root d that is nine a square upon two a that means two into two, तो ये कितना आ गया माइनस ए। अब रूट नाइन ए स्क्वायर को क्या लिख सकते हैं, देखिए यहाँ पे nine root nine a square को क्या लिख सकते हैं, रूट के अंदर नाइन को हम लिख सकते हैं थ्री इंटू थ्री और ए स्क्वायर को क्या लिख सकते हैं ए इंटू ए। अब स्क्वायर रूट के लिए दो दो के पेयर्स बनाते हैं और एक बार बाहर लिख लेते हैं, तो थ्री और ए, तो हम थ्री ए लिख सकते हैं, तो plus three a upon two two ज़ा फोर, तो ये कितना आ गया। अब देखिए ये दोनों एक ही वैल्यूज हैं, एक प्लस की एक माइनस की, तो आपस में सब्ट्रैक्ट हो गई और साइन बड़े वाले का लग गया, प्लस का साइन अपॉन फोर, तो देखिए टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, तो अल्फा कितना आ गया ए अपॉन टू। अब बीटा निकाल लेते हैं। बीटा का फॉर्मूला होता था minus b minus root d upon two a. अब बी कितना दे रखा था दैट इज ए, तो हमने लिखा माइनस ए माइनस डी दे रखा था nine a square upon two into a कितना दे रखा था that is two, capital A की बात कर रही हूँ दैट इज टू, तो ये ओपन कर देंगे ब्रैकेट्स माइनस, अभी मैंने पीछे बताया कि इसको हम क्या लिख सकते हैं थ्री ए, तो हमने लिख दिया three a upon two two ज़ा फोर। अब दोनों माइनस की वैल्यूज है तो आपस में प्लस हो जाएगा और साइन बड़े वाले का, तो ये आगे फोर ए अपॉन फोर, तो फोर से फोर कैंसिल हो गया, तो कितना आ गया माइनस ए। तो हमें रूट्स पता चल गया, एक तो है माइनस ए और दूसरा है a upon two is the answer.